मंच पे मौजूद पंजाब आमादमी पार्टी के प्रधान सरदार भगवन्तमान जी, लीडर ओफ उपोजीशन भरपाल चीमा जी, हमारे पंजाब के प्रभारी सरदार जर्नेल सिंग जी, सेह प्रभारी रागव चड़ा जी, यहाँ पे आये वे सभी आमादमी पार्टी के कारे करता, सभी मीडिया के साथ ही, और आज मीडिया के जरिये पूरे देश भर में, और पंजाब के कोने कोने में जो भी लोग ये कारे करम देख रहे हैं, सब लोगों को मेरा नमश्कार, सब को मेरा सत्स्रियकाल, आज पंजाब के लिए एक एतिहासिक दिन है कई माईनों में एतिहासिक दिन है पंजाब में आम आदमी पार्टी का CM चेहरा कौन होना चाहिए इसका हर पंजाबी को हर पंजाब के व्यक्ति को बड़ी बेसबरी से इंतजार है कई महीनों से लोग मैं जहां भी जाता था एक ही प्रश्न पूछते थे जी दूला कौन है आम आदमी पार्टी का CM चेहरा कौन है तो मैं सबको यह कहता था सबर रखो सबर का फल मीठा होता है आपको हम ऐसा चेहरा देंगे जिस पे हर पंजाबी को गर्व होगा तो आज वो घड़ी आ गई है उसका एलान करने की हमने CM चेहरा ढूंडने के लिए एक अलग प्रक्रिया की पंजाब के अंदर हमने देखा की दूसरी रवायती पार्टीयां जो है कोई अपने बेटे को CM चेहरा बना देते हैं कोई अपने बहो को बना देता है कोई अपने घर के आदमी को बना देता है भगवंतमान जी मेरे छोटे भाई हैं मैं अगर खुद भगवंतमान जी का नाम डिकलेयर कर देता तो कहते हैं केजरिवाल ने अपने भाई को बना दिया केजरीवाल ने भाई भतीजावाद करा है जैसे दूसरी पार्टियां करती है वैसे केजरीवाल ने करा तो हमने का नहीं ऐसे नहीं करेंगे हम पंजाब के तीन करोड लोगों से पूछेंगे कि आप बताओ कि पंजाब का सीएम चेहरा कौन होना चाहिए तो पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक फोन नमबर जारी किया और हमने का आप कॉलिंग कर सकते हो आप वाटसेप मेसेज भेज सकते हो आप एसेमेस भेज सकते हो तो हमारे पास 21,69,437 में रिस्पॉंस आए लगबग 21,69,437 लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये तो एक चीज तो सारे सर्वे भी ये दिखा रहे हैं और माहौल भी ये बता रहा है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है तो जो सीम चेहरा अब ऐलान होगा वो एक तरह से पंजाब का अगला सीम बनने जा रहा है तो पंजाब के लोगों ने अपना अगला सीम किसे चुनाए ये जो 21,69,000 वोट आए जो लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये उसमें कई लोगों ने मेरा नाम डाल दिया मैंने शुरू में क्या दिया था भी मेरे इसमें नहीं हूँ तो उन वोट्स को हमने इन्वैलिड डिकलेर कर दिया जिसने कावी अर्विंद केजरिवाल उसको हमने साइड कर दिया उन सारे वोट्स को मैं अपनी बात पूरी दो मिनट बस दो मिनट नाइंटी थ्री पॉइंट थ्री परसेंट लोगों ने सर्दार भगवन्तमान का नाम लिया दूसरे नंबर पे नव्जोट सिंग सिद्धू थे उनको थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट वोट मिले तो आज आम आदमी पार्ट से पंजाब के अगले सीम और आम आदमी पार्टी का सीम चहरा और चारिक रूप से सर्दार भगवन्तमान को डिकलेर करते हुए करते हुए करते हुए